Hello friends, welcome to Khana Diaries. आज हम बनाने वाले हैं jwar ke papad. राजस्थान में इन्हें ज्वार के खीचले भी कहा जाता है। सबसे पहले हम ज्वार का खींच बनाते हैं और उस खींच से हम खीचले बनाते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। कुछ लोगों के पापड़ बनाते समय फट जाते हैं। मैं आज आपको एक परफेक्ट तरीका बताऊंगी जिससे कि आपके पापड़ बनाते समय कभी भी ना टूटेंगे ना फटेंगे। बिल्कुल देखिए एकदम गोल पापड़ बनकर तैयार होंगे। देखिए कितने अच्छे पापड़ बनकर तैयार हुए हैं, आप देख सकते हैं। और जैसे मैं इन्हें तेल में डाल रही हूँ, देखिए तलकर ये कितने बड़े-बड़े हो गए हैं, एकदम पतले पापड़ बनकर तैयार हुए हैं। इन खीचलों को आप तलने की जगह सेक कर भी खा सकते हैं। मैं सेकने का तरीका भी आपको बताऊंगी। पापड़ बनाने के लिए सबसे पहले हम कुकर में लगभग छः कप पानी डाल देंगे। मैं दो कप ज्वार के आटे के पापड़ बना रही हूँ, उसके हिसाब से मैंने एक कप आटे में तीन कप पानी। और देखिए ये papad khar है जो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो हम पापड़ बनाने के लिए papad khar का यूज़ करेंगे। तो मैंने एक छोटी चम्मच papad khar, एक से डेढ़ छोटा चम्मच नमक डाला है, एक चम्मच के करीब सौंफ का पाउडर है, आधा चम्मच Hing पाउडर, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच अजवाइन, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और लगभग एक चम्मच तेल। इन सबको डालकर हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। पानी में जब तक बॉईल ना आए तब तक हमें आटा इसमें ऐड नहीं करना है। पानी जब अच्छे से उबल जाएगा उसके बाद ही हम इसमें आटा ऐड करेंगे। Papad khar को मैंने हल्का सा पीस लिया था, वैसे बहुत सॉफ्ट होता है papad khar, हाथ से आप क्रश करेंगे उसी में हो जाएगा। देखिए पानी में अच्छा सा उबाल आ गया था तो मैंने एक कप आटा इसमें डाल दिया है। और आटे में बिल्कुल भी लम्स ना हो, इस बात का आपको ध्यान रखना है। एक हाथ से आटा डालते जाएं और दूसरे हाथ से आटे को मिक्स करते जाएं। दूसरा कप आटा भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। देखिए इस तरीके से आटे को यूज़ करने से पहले आप एक बार छान लें, क्योंकि मैंने तो आटे को घर वाली चक्की में ही पीसा था इसलिए मैंने छाना नहीं है। अगर आप मार्केट का आटा लेते हैं तो आप इसको एक बार ज़रूर से छान लें। देखिए इस तरीके से हमें कंटिन्यू इसको मिक्स करते रहना है। आटे में लम्स नहीं पड़े इस बात का आप ध्यान रखें। और अगर बाय चांस लम्स हो भी जाते हैं तो उसका सोल्यूशन भी हम बाद में कर लेंगे। देखिए आटा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसे एक बार चम्मच से हिला देती हूँ। कहीं भी सूखा आटा नहीं है, सारे कुकर में अच्छे से आटा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसे एक बार मैं चम्मच से इसे और अच्छे से फेंट देती हूँ ताकि अगर कहीं कोई लम्स रह गया हो तो वो भी टूट जाएगा। देखिए इस तरीके से हमें अच्छे से इसे फेंट देना है। आटा अच्छे से फेंट चुका है। अब चम्मच को हम कुकर से बाहर निकाल देंगे और इसका लिड लगा देंगे। चम्मच हटाने के बाद हम वन फोर्थ कप पानी, गर्म पानी इसमें ऊपर से ऐड कर देते हैं।
और कुकर का लिड लगा देंगे। पानी ऊपर डालने की वजह यह है, एक तो खींच के ऊपर की परत बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगी और पानी ऊपर होने की वजह से अंदर भाप बनती रहेगी और आटा बिल्कुल भी नीचे नहीं चिपकेगा। देखिए, एक विशिल आ गई है। एक विशिल आने के दो या तीन मिनट तक हम कुकर को और गैस पर चढ़ा रहने देंगे। उसके बाद गैस बंद कर कर कुकर को ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए, कुकर ठंडा हो गया है, पूरी विशिल निकल गई है। मैं ढक्कन खोल लेती हूँ। देखिए, मैं एक बार आपको खींच को अच्छे से हिलाकर दिखा देती हूँ कितना अच्छा बना है। और पकने के बाद देखिए, इसका कलर पूरा चेंज हो गया है और जो हमने ऊपर पानी डाला था उसकी वजह से देखिए ऊपर की परत बिल्कुल भी ड्राई नहीं हुई है। ज्वार के आटे में थोड़ी चिकनाहट होती है, इसलिए आपको इस तरीके से लग रहा है। लेकिन ये कितना अच्छा पका है, ये इस बात की निशानी है। जब पापड़ फटते हैं तो उसका एक कारण ये भी होता है कि अगर आटा अच्छे से पका ना हो तो भी पापड़ फट जाते हैं। पानी जब तक अच्छे से बॉईल ना हो तब तक उसमें आटा मिक्स न करें तो आपका आटा कभी भी कच्चा नहीं रहेगा और पापड़ नहीं फटेंगे। और कुछ टिप्स और हैं जो मैं आपको पापड़ बनाते समय बताऊंगी। चलिए अब हम इसे धूप में ले चलते हैं पापड़ बनाने के लिए। देखिए, अब हम धूप में आ गए हैं। धूप में अब हम पापड़ को बनाएंगे। उसके लिए मैंने एक थाली ले ली है। थाली को पहले हम हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और चम्मच से थोड़ा थोड़ा खींच हम थाली में निकालते जाएंगे और पापड़ के लिए तैयार करते जाएंगे। देखिए, मैं दो से तीन चम्मच खींच निकाल लेती हूँ। थाली में तेल लगाने से खींच थाली के बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। देखिए, मैंने तीन चार चम्मच निकाल लिया है। अब बाकी का हम बाद में करेंगे। देखिए, जो आलू मैश करने के लिए मेशर होता है उस तरह का मेशर आप लीजिए, उसको भी हल्का सा ग्रीस कर लीजिए और थाली में इस तरीके से खींच को हमें फेंटना है। देखिए, अगर खींच बनाते समय अगर थोड़े बहुत लम्स आपकी खींच में रह जाते हैं तो इस जगह वो सारे लम्स टूट जाएंगे और खींच एकदम से चिकना हो जाएगा। देखिए, और अगर नहीं भी हो तो आपको ये प्रोसेस एक बार कर लेना है, उससे बाइंडिंग अच्छे से आ जाती है और पापड़ हमारे बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। पापड़ एकदम गोल और सुंदर बनते हैं, इसलिए मैंने ये प्रोसेस किया है। और अगर आपकी खींच में बिल्कुल भी लम्स ना हो तो आप ये एक या दो बार कर कर छोड़ दें और पापड़ बना लें। अब देखिए, मैंने एक छोटी सी पॉलीथीन ले ली है, उसको भी हम ग्रीस कर लेंगे और ग्रीस करके हम इसे एक साइड रख लेंगे। अब जिस पॉलीथीन पे हमें पापड़ बनाकर सुखाने हैं उसको भी हम हल्का सा ग्रीस कर लेते हैं। हल्का हल्का सा ऑयल का हाथ मैंने सारी पॉलीथीन पर फेर दिया है। अब हम एक छोटी चम्मच लेंगे, छोटी चम्मच को भी हल्का सा ग्रीस करेंगे ताकि उस पर खींच ज़्यादा चिपके ना। और देखिए, छोटी चम्मच से इस तरीके से हम थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेते जाएंगे और नीचे पॉलीथीन पर रखते जाएंगे। देखिए, थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन मैं लेती जा रही हूँ।
और थोड़ी थोड़ी दूरी पर हम इसे रख देंगे। इस अंदाजे से जिसकी हम पापड़ बनाएँ तो पापड़ एक दूसरे के चिपके ना, इस हिसाब से मैंने थोड़ी थोड़ी दूरी पर। आगे हमें क्या करना है देखिए, जिस पॉलीथीन को, छोटी पॉलीथीन को हमने ग्रीस किया था, उसे हम हर लोहे पर रखते जाएँगे और इस तरीके से फैलाते जाएँगे। देखिए, प्रेस करने के लिए आप कोई भी लकड़ी का चकला या लोटा वगैरह कुछ भी ले सकते हैं, जैसा पराठा सेकने का होता है हमारे पास, उसी तरीके से मेरे पास ये थोड़ा सा बड़ी शेप का है, जिसे मैंने पापड़ बनाने के लिए हमेशा से यूज़ करती आई हूँ। मैंने स्पेशल कारपेंटर से बनवाया था। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी लकड़ी का चकला वगैरह यूज़ कर सकते हैं। इसमें हमें बहुत ज़्यादा प्रेस करने की ज़रूरत नहीं होती है, हल्के हाथों से हम प्रेस करते हैं, इसमें ही पापड़ फैल जाता है। देखिए, एकदम गोल पापड़ बनकर तैयार हुए हैं और कोई मेहनत भी नहीं लगी है। इसे आप अकेले ही बना सकते हैं, आपको दो जने की ज़रूरत भी नहीं है, आप खुद ही आराम से इन्हें बना सकते हैं। jwar ke papad बनाना इतना आसान है। जिस तरीके से हमने चावल के पापड़ बनाए थे, उसी तरीके से हमने jwar ke papad भी बनाए हैं और इसी तरीके से हम मक्का के, गेहूँ के सभी तरह के पापड़ बना सकते हैं। देखिए, बस इसी तरीके से मैं थोड़ा-थोड़ा सा खींच फेंटती जाऊंगी और चम्मच से रखती जाऊंगी और सारे पापड़ बनाकर तैयार कर लूँगी। लीजिए, पंद्रह से बीस मिनट में मैंने सारे पापड़ बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इन्हें धूप में पूरे दिन के लिए सूखने के लिए छोड़ देंगे। खीचले पापड़ बनाने का सबसे अच्छा तरीका है कि उन्हें धूप में सुखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मार्च अप्रैल में ही खीचले पापड़ बनाए जाते हैं क्योंकि इस समय बहुत तेज़ अच्छी धूप होती है और हवाएं भी नहीं चल रही होती हैं, क्योंकि अगर हवा चलती है तो इन पर धूल मिट्टी आकर चिपकती है। देखिए, दो दिन की धूप में सारे खीचले अच्छे से सूख कर तैयार हो गए हैं। एक दिन में अच्छे से सूख गए थे, लेकिन दूसरे दिन मैंने इन्हें वापस से धूप लगा दी है ताकि अगर हम इन्हें स्टोर कर कर रखें तो ये बिल्कुल भी ख़राब ना हो। और साल भर के लिए हम इन्हें स्टोर कर सकते हैं। साल भर ये पापड़ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। आप इन्हें तल कर और सेक कर दोनों तरीके से खा सकते हैं। आइए सबसे पहले हमें ये तल लेते हैं। तेल को अच्छे से गर्म कर कर देखिए, एकदम गर्म तेल में पापड़ को हम तल लेते हैं। और देखिए, आप देख सकते हैं कि मैंने कितना छोटा पापड़ डाला है और पापड़ तलने के बाद कितना बड़ा हो गया है। इनको तलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, फटाफट से तलकर तैयार हो जाते हैं। तले हुए खीचले तो बहुत स्वादिष्ट लगते ही हैं, लेकिन सेक कर भी इन खीचलों का टेस्ट बिल्कुल चेंज हो जाता है, लेकिन स्वादिष्ट लगते हैं। खीचले सेकना बहुत ही आसान है। देखिए, गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखना है और धीरे धीरे हमें कंटिन्यू पलटते हुए इस तरीके से खीचले को सीधे आंच पर रखते जाना है और पलटते जाना है। देखिए, धीरे धीरे कर कर पापड़ बहुत अच्छे से सिक जाएगा। इस पर बिल्कुल भी दाग भी नहीं लगेंगे और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। आप इन पापड़ को माइक्रोवेव में भी सेक सकते हैं, ओटीजी में भी सेक सकते हैं, लेकिन गैस पर सेकना भी नहीं, बहुत ही आसान है। देखिए, बिल्कुल भी जला नहीं है क्योंकि गैस का फ्लेम हमने लो रखा था। देखिए, कितना अच्छा पापड़ सिककर तैयार हुआ है। जो लोग Oil वगैरह नहीं खाते वो लोग पापड़ को सेक कर खा सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। सीखने के बाद भी पापड़ उतने ही क्रंची होते हैं। मैं आपको तीन चार पापड़ सेक कर दिखा रही हूँ, फिर मैं आपको पापड़ तोड़ कर भी दिखाऊँगी कि पापड़ कितने क्रंची बने हैं। jwar ke papad बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती हैं, मक्का के पापड़ से भी कहीं ज़्यादा। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अभी पापड़ बनाने के लिए परफेक्ट मौसम है। इस मौसम में आप jwar ke papad khichle ज़रूर बनाइए और इन्जॉय कीजिए। ये ट्रेडिशनल रेसिपी है। बस जब मौसम ख़राब हो तब आप खीचले मत बनाइएगा, क्योंकि जब ख़राब मौसम होता है तो बादलों की वजह से खीचले फट जाते हैं और उनमें क्रैक्स आ जाते हैं। तो देखिए सिके हुए खीचलों में भी कितना क्रंच होता है, कितने क्रंची बने हैं। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और आपने अभी तक अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार फ्रेंड्स।